Oh, you make me wanna talk back.
हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको simple salwar cutting सिखाएंगे बहुत ही आसानी से, जिसके लिए देखिए दो मीटर कपड़ा लिया है हमने और दो मीटर कपड़े को ऐसे फोर लेयर में फोल्ड करके रखा है। ये बंद वाली साइड है और खुली वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। तो देखिए कपड़े को हमें इस तरीके से फोर फोल्ड में सेट करना है। उसके बाद हम कपड़े में ऊपर की तरफ एक बिल्कुल सीधा निशान लगा लेंगे, जिससे हमारा कपड़ा छोटा बड़ा ना रहे और बिल्कुल एक बराबर हो जाए। देखिए हमने निशान लगा लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पर अपने शलवार की जो टोटल लंबाई है उसे नापना है। तो शलवार आपकी जितनी भी लंबी है उसमें से आपको छः इंच ऊपर की तरफ बेल्ट लगाना है। तो छः इंच इस तरीके से इंची टेप को बाहर की तरफ छोड़ देंगे और अपनी लंबाई का, टोटल लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारी टोटल लंबाई थी वो थी सैंतीस इंच, तो मैंने यहाँ पे अड़तीस इंच पर निशान लगाया है, एक इंच मार्जिन का लेते हुए। देखिए इस तरीके से दोनों साइड में मैंने निशान लगा लिया है। अब इस निशान को भी हमें सीधा सीधा मार्क करना है। ये हमारी टोटल लंबाई का निशान है। देखिए ये निशान हमने लगा लिया है। अब यहाँ पर हमें जितना भी चौड़े पाचे फोल्ड करने हैं उतना यहाँ पर हम निशान लगा सकते हैं। हमें डेढ़ इंच चौड़े पाचे फोल्ड करना है तो मैंने यहाँ पर दो इंच पर निशान लगाया है, हाफ इंच ज़्यादा लेते हुए। और इसे भी हम सीधा कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से हमें इसे भी सीधा कर लेना है। अब उसके बाद हमें यहाँ पर जो है आसन की लंबाई निकालना है। तो देखिए आसन की लंबाई निकालने के लिए हमें किनोरी वाली साइड में, जो खुली वाली साइड होता है, वहाँ से हमें छः इंच बेल्ट का जो हम रहेगा ऊपर का कपड़ा, हम उसे इंची टेप को बाहर निकाल कर रखेंगे और पंद्रह इंच पर ऐसे निशान लगा देंगे, छः इंच इंची टेप को बाहर रखते हुए। और उसके बाद अपने कंफर्टेबल के हिसाब से डेढ़ से दो इंच हम उसमें लूजिंग प्लस कर लेंगे। तो जब हम इसे टोटल नापेंगे तो ये सत्रह इंच पर हमारा आ जाएगा। देखिए इस तरीके से सत्रह इंच पर हमारे आसन की लंबाई आ चुकी है। अब हम इसे डार्क कर लेंगे और पाँचे जितने चौड़े फोल्ड करना है बॉटम उतना हम निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे पाँचे मुझे साढ़े छः इंच के चाहिए थे तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया है, हाफ इंच ज़्यादा।
और एक इंच मार्जिन लेते हुए निशान लगा दिया है एक्स्ट्रा कपड़े का। और उसके बाद यहाँ पर हमें ऐसे कर्व स्केल जो है, आप चाहें तो इंची टैप से बिल्कुल स्ट्रेट भी मिला सकते हैं। और अगर आपको परफेक्ट लुक चाहिए और परफेक्ट फिटिंग चाहिए तो आप इस तरीके से शेप फंटी से भी शेप दे सकते हैं। आसन से लेकर बॉटम तक हमें इस प्रकार से मिला देना है और नीचे हमें ऐसे स्ट्रेट करते हुए हाफ़ इंच ये तिरछी लाइन ड्रॉ करना है नीचे की तरफ़। जब हम उसे फोल्ड करते हैं तो ये हमारा कपड़ा छोटा नहीं पड़ता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ड्राफ्टिंग हमारी हो गई है। अब हम इसे कट कर लेते हैं। देखिए, जैसे हमने निशान लगाया है, उसी निशान पर हमें इसे कट करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने कट कर लिया है शलवार को। अब हम यहाँ पर बॉटम के पास में ऐसे एक कट लगा देंगे, जिससे कि हमें पता रहेगा इतने हमें पांचे ऐसे फोल्ड कर देना है। ये जो हमने हाफ़ इंच तिरछा निशान लगाया था, वो इसीलिए लगाया था ताकि हम जब इसे फोल्ड करें तो ये कपड़ा छोटा ना पड़े। देखिए, शलवार के हमने दोनों पैरों के पांचे निकाल लिए हैं। अब हम मियानी निकालेंगे। तो म्यानी ये जो साइड से बचा हुआ कपड़ा था, हम उसी से निकालेंगे। उसके दो पार्ट हमने ले लिए हैं और दो पार्ट को लेते हुए हमने इस प्रकार से एक के ऊपर एक रखा है। तो यहाँ पर हम हाफ़ इंच का निशान लगाएँगे और यहाँ पर आठ इंच लंबी म्यानी निकालेंगे। देखिए, इस प्रकार से आठ इंच पर निशान दोनों तरफ़ लगाते हुए ऐसे निशान को मिला देना है गोलाई में और अब हम इसे कट कर लेंगे। देखिए, और ये हाफ़ इंच भी हमें कट कर लेना है और साइड से हम इसे हल्का हल्का कट कर देंगे ताकि ये जो हमारी म्यानी थोड़ा सा लेवल में आ जाए। इस तरीके से हमने इसे दोनों साइड से छांट लिया है और देख पा रहे होंगे आप, ये दोनों पार्ट हमारी म्यानी के कट हो चुके हैं। तो ये हम आपको रख कर दिखा देते हैं। देखिए, यहाँ पर ये म्यानी को हम सेट करेंगे। अब उसके बाद ये जो बचा हुआ फैब्रिक है हमारा नीचे की साइड से, उसे हमें डबल में रख लेना है बेल्ट को निकालने के लिए। देखिए, इस प्रकार से हम इसे डबल में रख लेंगे और डबल में रखते हुए हम यहाँ पर बेल्ट को निकालेंगे। इसमें हल्का सा हमें प्रेस कर लेना है। तो देखिए, प्रेस हमने कर ली है, ये डबल फोल्ड रखा है मैंने।
और ये बंद वाली साइड है, खुली वाली साइड मेरी तरफ़ है। तो देखिए सबसे पहले हमारा छः इंच का बेल्ट तैयार है। तो हम इस तरीके से छः इंच पर निशान लगा लेंगे दोनों साइड में और एक निशान हम सेंटर में लगा लेंगे। ये हमारे तैयार बेल्ट का नाप है। अब इस निशान को हम कर लेंगे सीधा। देखिए ये तो हमारे तैयार बेल्ट का नाप हो गया। अब उसके बाद यहाँ पर हम जो है डेढ़ इंच चौड़ा नेफा फोल्ड करेंगे। तो इस तरीके से हमें डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगा लेना है। ये हमारे नेफे के फोल्डिंग के लिए है। तो हमें डेढ़ इंच चौड़ा नेफा फोल्ड करना है तो हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाते हुए उस निशान को भी जो है सीधा कर लेना है स्केल की मदद से। और उसके बाद हमने एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है मार्जिन का। और इन दोनों निशानों को हमें इस तरीके से नेफे के फोल्डिंग वाले निशान को भी हमने सीधा कर लिया है और जो एक इंच हमने एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन का लिया है, उसे भी हमने सीधा कर लिया है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे दोनों टोटल हम नापेंगे तो ये नौ इंच आ जाता है, ये हमारा छः इंच बेल्ट और ये डेढ़ इंच नेफे का और एक इंच इसमें सिलाई मार्जिन। तो तैयार हमारा बेल्ट जो रहेगा वो छः इंच आ जाएगा। अब इसकी लंबाई तो आ रही है इक्कीस इंच तो अभी हमें इसे दो ढाई इंच जो है छोटा आ रहा है तो इसे हम कट कर लेंगे कपड़े को ऊपर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है और इसे हम साइड में जॉइंट करेंगे। देखिए इस तरीके से रखते हुए हमारे जो बेल्ट की तैयार लंबाई है वो है तेईस इंच तो मैं इसे चौबीस पर कट करूँगी। तो इसे हम हाफ़ इंच ऐसे चढ़ा कर रखेंगे और बराबरी से कटिंग कर देंगे। उसके बाद हमें इसे नाप कर देखना है। देखिए इस तरीके से तैयार बेल्ट मेरा तेईस इंच का है तो मैं एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी सिलाई मार्जिन के लिए और चौबीस इंच पर निशान लगाते हुए इस तरीके से ऐसे लाइन को ड्रॉ कर दूँगी और एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ पर कट कर देना है। देखिए इस प्रकार से हमारी जो है ये हमें पट्टी इसमें जॉइंट कर देना है तो हमारा तैयार बेल्ट तेईस इंच आ जाएगा। कटिंग तो हमारी शलवार की हो चुकी है, अब हम आपको अच्छे से सेट करके दिखा देते हैं। देखिए ये पोंचे वाले पार्ट हैं दोनों, जो दोनों पैरों के हैं, और ये हमने बहुत ही आसानी से कट करे हैं सारे पार्ट्स और सिर्फ दो मीटर कपड़े में। दोस्तों तो salwar cutting होकर रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक SHARE ज़रूर करें।